BJP इस समय पर State Bank of India को second BJP बना करके काम करना चाहती है और चुनाव में benefit लेना चाहती है State Bank of India इस time को extend करना चाहती है, data को upload नहीं करना चाहती है, BJP का बचाव करना चाहती है बारत देश के 140 करोर के जो जानता है, मत दाता है, उसका कहीं ने कहीं वो पूरे दरीके से valuation कर रहे है उसके राइट्स का इस चुनाव में जो electoral bond को लगबग 660 करोर रुपए के आसपास में जो funding आई हुई है वो जनता के सामने disclose नहीं हो जिसमें 80% के आसपास या उसके closest में सबसे जादा BJP को मिला है कि BJP चाहती के 2024 का जो चुनाव हो है वो हमारी image नखराब हो जनता के सामने उसको कहीं ने कहीं उसको घुमाना चाहती है उसको लोगों को गुमरा करना है जनता को decide करने का पूरा power है कि कौन से व्यक्ति ने कित चाहता हूं कि स्टेट बैंक आफ इंडिया ने परसो अप्लिकेशन मूब किया है कि हमें टाइम एक्स्टेंड किया जाए क्योंकि ऑनरेवल सी जी आई का जो पांच बेंचों का जाजमेंट आया था फुल सपोर्ड के साथ में बिदाउट एनी किसी अब्जेक्शन के तो लोगों ने चेरने जिस बीजनेस्मेंट डिया था कि स्टेट बैंक ऑफ İंडिया को विदिल ली मिट्स में जितने लोगों ने अभी तक टेल्स बाउंड में इतनी फंडिंग कि हैं इस पार्टी मतलब किस बीजनेसमें हैं किस ब्यक्ति ने कितना ़िया है वह संबंदित उसको लेकर कि यह चाहते हैं कि अब इस टाइम को बढ़ा दिया जाए इस्टेट बैंक आफ इंडिया के लिए मस्ट किया गया था कोट ने मस्ट किया था कि आप सारे डेटा जितने भी हैं उन सारे डेटा को आप एलक्शन कमिशन की साइट पर अपलोड करिए बट डिस इस अभी दिखता हुआ नहीं प्रतित हो रहा है आज भी किसी ने बोला है कि चंदा मामा की एक बड़ी अच्छी पोईं किसी ने लगाया है तो मैंने यह बोला है उसको ट्वीट करके भी मैंने जानकारी दिया है कि आप लोग चिंतना मत करिए इसी चुना में दो हजार इंडिया इस समय पर करेंट रूलिंग पार्टी को बचाने के लिए उनकी छबी खराब होगी या उन्होंने बहुत बड़े लेबल पर जो फंडिंग लिया है जो अडानी और अंबानी जैसे बड़े लोगों का यह जो भी है एक्स वाइज़र यतने भी डेटा के लोगों कराई है जिस अप्लिकेशन में इसपस्ट होता है कि बीजेपी चाहती ही कि 2024 का जो चुनाओ है वो हमारी इमेज न खराब हो जनता के सामने उसको कहीं ने कहीं उसको घुमाना चाहती है उसको लोगों को गुमरा करना है इस्टेट बैंक आप इंडिया के द्वारा उनको उ फॉर्मेट में यह सारी फॉर्मेट का हम वी और आप करना चाहती है इस सटेट बैंक आप इंडिया इस टाइंड को करना चाहती है डाटा को अपलोड नहीं करना चाहती है, बिजेपी का बचाव करना चाहती है, भारत देश के 140 करोड की जो जानता है, मत दाता है, उसका कहीं ने कहीं, वो पूरे तरीके से वालेशन कर रहे है उसके राइट्स का, इसी के साथ में आर्टिकल 19.1.a, जिसके आधार पर अन्रे यहां पर करेंट में बीजेपी सरकार कुछ नहीं, सिर्फ और सिर्फ स्टेट बैंक आप इंडिया को आगे करके यह करना चाहती है, कि वह किसी भी प्रकार से इस शुनाओं में जो इलक्टोरल्स बांड को लगबग 6,000 करोड रुपए के आसपास में जो फंडिंग आई हुई है, वर्ल जनता के सामने डिस्क्लोज नहों, जिसमें 80% के आसपास या उसके क्लोजस्ट में सबसे जादा बीजेपी को मिला है, सारा डेटा किस ने किसको कितना दिया है, हम लोगों ने इस चीज़ को लेकर कि सारी चीज़े बोल दिये, कि यह जो जो भी किया जा रहा है यह जंता को 5 साल के लिए सिर्फ मौका मिलता है और वो समय आ चुका है, जिसको लेकर कि स्टेट बेंक्श इंडिया, जो काम करना प्रदान मंत्री हमारे सब जगे कहते हुए गुमते रहते हैं तो इंडिया में यह सारे साफ्टेवर इनके पास डेटा है वह एक सेकंड का काम है और इनके उपर यह ज्यादा दवाब बनाए तो इनके उपर कॉस्ट भी इंपोज किया जाए स्टेट बैंक आफ इंडिया के पास क्योंकि 140 करोड की जनता का जो राइड्स है जो मता अधिकार है आडिकल 191 का जो वालेशन हो रहा है इन सारी चीजे नहीं होनी चाहिए यह पूरी तरीके से बिजेपी इस समय पर स्टेट बैंक आफ इंडिया को सेकंड बिजेपी बना करके काम करना चाहती है और चु जनता को डिशाइड करने का पूरा पावर है कि कौन से ब्यक्ति ने कितनी फंडिंग ली है कौन सा फंडिंग कितना पैसा किसके पास आया है इस पार्टी को किसने कितना दिया है सरकार में जो पूरे सरकार की संपत्ति देश की संपत्ति पूरी बेची है उसी संबंधित ब जह से ब्यक्ति outsiders को कितना हैं इसको कितना funding दी जा रही है कौन से ब्यक्ति कितना चुनाूं कर रहा है यह सारी चीज़ों को लोगों की त्यार है कल पहली किंदी एंप आप चिंदन मत करें अप्लिकेशन डाल करके आपने आपको बचाओ करना चाहते हैं पर ऐसा होने नहीं दिया जाए पहले सी कंटेब्स बड़े खुश हो रहे थे ना कि बड़ा फैसला अभी खुश है कि सुप्रीम कोट नहीं मानेगा नहीं नहीं वह मेरी बात आप लोग कुछ और बात गुमा इन्डिया को लेकर चौट टाइम लेमिट्स दी गई है उलक्षन कमिशन की पॉर्टल में उनको डेटा तकर देना है और उन प्रटल में इलक्षन कमिशन आप इंडिया उस डेटा को अपलोड करेगा ज्यान रखने की ज़रूरत है इसमें इन चीजों को लेकरके र्चिं ह बांड है हमारा उसको उसको उसने भी गलट ठहराया है इसके साथ में जो विपक्षी पार्टिया उन्हों ने भी ठहराया है सुप्रीम कोट आफ इंडिया ने भी ठहरा दिया है तो जब हम ने सारे इन चीजों को ले करके हम लोगों ने जैसे ही फाइल हो रही है इन सारी चीचों को लेकर कि स्टेट बैंक आफ इंडिया ने अपना एक अप्लिकेशन लेकर के पुछ गए स्टेट बैंक आफ इंडिया के सुरी मतलब कोड में सुप्रीम कोड में अब वो चाहता है कि हमारा टाइम कर दिया लिस्ट हो गया आइधर फ्राइडे है आइधर मंडे है दो डेटों में फिक्स हो गया है जिसमें मद्य प्रदेश शातीज गर्ड राजस्थान को ले करके था उसमें इबीम सारी रिकॉल की जाएंगी बीवी पैट रिकॉल किया जाएंगे फिर से रिकाउंटिंग के बोलना चाहा रहा हूं कि यह दूसरी प्रदिशन जो इलेक्शन कमिशन को लेकर के थी वह भी आ गई है चलिए अब बोले क्या सब्सक्राइब करेक्शन किया है क्योंकि मेजर जो इसमें इलेक्टोरल बंस को किया है उनमें से कुछ लिम्टेड लोग है आप लोग जानते ह 22,000 के असपास है उनको अपलोड करने में आपको कितना टाइम लगेगा मुस्किल से कुछ वही तो मैं कहना चाहता हूं दूसरा इसके साथ में सबके आधार कार्ड होते हैं आप लोग सारे लोग जानते हैं आधार कार्ड से सबके काउंट लिंक है आज तो आप माने ना मा पूरे बारत सरकार के डेटा जाएं इसके आधार पर यह स्टेट बैंक आफ इंडिया ने जो भी करने की कोशिश कर रहा है वह पारी उसमें सफल नहीं होगा मैं आपके माद्यम से बोलना चाहता हूं पूरे देश के माद्यम से बोलना चाहरा हूं 140 करोड की जनता जो है इस बार 27 जो 24 का चुना होगा फ्री और फेर एलेक्शन्स में उसका कंट्रिवीशन उसको पता होगा कि हम जिसको बोर्ट दे रहे हैं वह प्रेटिकुलर बोर्ट उस ब्यक्ति को जा रहा है कि नहीं इसका भी होगा प्रमारित दूसरा कौन से ब्यक् में यह काम होगा